दोस्तों कि आपको पता है कि एशिया के सबसे अमीर इंसान मुकेश अमबानी जो कि हर घंटे 90 करोड रुपे कमाते हैं और दुबई के शेक जो कि हर वक्त अपना पैसा पानी की तरफ बहाते रहते हैं इन दोनों में से ज़्यादा अमीर कौन है? मुकेश अमबानी के पास तो इतना पैसा है कि अगर उनकी जेब से 2000 का नोट गिर भी जाए तो उसे उठाने में करीब 10 सेकिंड का समय लग जाएगा और उतने ही समय में वो 40,000 रुपे कमा चुके होंगे और वहीं दूसरी तरफ अगर हम दुबई के शेकों की बात करें तो कि इन दोनों में से जादा अमीर कौन है लेकिन आईए मैं आपको इन अमीरों की कुछ ऐसी बाते बताता हूं जिससे शायद आपको यह पता लग जाए कि इन दोनों में से जादा अमीर कौन है लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नही पैसा 2021 में फोप्स की बिलियने लिस्ट के हिसाब से मुकेश अमबानी के पास 85 बिलियन डॉलर मतलब करीब 6 लाग करोन रुपए से भी जादा की संपत्ती है वहीं दूसरी तरफ शेखों के पास कितना पैसा है उसका आज तक किसी को भी नहीं पता क्योंकि एक बार फोप्स अगर हम मुकेश अमबानी के कार्स कोलेक्शन की बात करें तो मुकेश अमबानी के सिरफ एंटीलिया अपार्टमेंड में ही 168 लगजरी कार्स हैं जिनमें आपको दुनिया भर की सभी एक से बढ़कर एक कार्स मिल जाएंगी उनकी कार्स कोलेक्शन में 7.5 करोड रुपए की रॉल्स रॉइस फेंटम, 4 करोड की मर्सेडिस SLS, 8.5 करोड रुपए की BMW, 6 करोड की Aston Martin और 25 करोड रुपए की Vanity Van भी शामिल हैं एंटीलिया अपार्टमेंड में इनकी सिरफ लगजरी कार्स की पार्किंग के लिए ही 6 फ्लोर्स अलग से बनाये गए हैं वहीं दूसरी तरफ दुबई के शेखों की बात की जाए तो दुबई के शेखों के घर पर भी 100 से जादा लगजरी गारियां खड़ी रहती हैं जिनमें फरारी, बुगाटी, लेंबोर्गिनी, मेकलेरन ये सब सुपरकार्स सो नॉर्मल हैं 100 से जादा गारियां खरीदना शायद करोडों की कार्स में जो नंबर प्लेट्स होती हैं वो भी करोडों में ही होती है एक बार तो दुबई के शेख ने अपनी मंच चाहीं नंबर प्लेट को खरीदने के लिए 2 करोड रुपए की बोली लगा दी थी नंबर तीन पर है हाउसिस, यॉर्ट्स और प्राइवेट दोस्तों मुकेश अमबानी का घर इस दुनिया का सबसे महंगा घर है जिसकी कीमत 14,000 करोड रुपए से भी जादा है इस 27 मंजिला बेल्डिंग में तो सिरफ 6 फ्लोर्स कार पार्किंग के लिए ही बनाए गए हैं इसके अलावा इस घर में स्विमिंग पूल, मंदिर, सिने जिम और हैलिपैड भी है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इस घर में अभी सिरफ 4 लोग ही रहते हैं लेकिन उन 4 लोगों की सेवा के लिए इसमें 609 कर काम करते हैं इसके अलावा मुकेश अमबानी के पास और भी बहुत सारे घर हैं जिनकी कीमत करोडों में है वहीं अग जो में दुबई के शेखों के बच्चे चीता के साथ अक्सर खेलते हुए नजर आते हैं इसके साथ साथ दुबई के प्रिंस ने फ्रांस में भी एक महल खरीद कर रखा है जहां वो अक्सर हॉलिडेज के लिए जाते रहते हैं इस घर में भी 100 से ज्यादा नौकर दुबई प्रिंस के ऐशो अराम का ख्यार रखने के लिए लगे रहते हैं अगर हम बात करें लगजरी यॉट्स की तो मुकेश हमबानी ने पिछले साल 400 क्रोड का लगजरी यॉट्ट तो नीता हमबानी के बड़े में ही गिफ्ट कर दिया था उस यॉट्ट में चार बेडरूम के ल दूसरी तरफ दुबई के शेखों की बात करें तो इनके पास 1000 करोड रुपे की एक प्राइवेट यॉट्ट है जिसको समरेल्डा भी कहा जाता है इस यॉट्ट पर वो सकून वो एशो अराम पाया जा सकता है जो कि किसी बड़े सेवन स्टार होटल में भी नहीं पाया जा सकता इस सेवन स्टार यॉट्ट पर तो 24 कमरे सिर्फ नौकरों के ही है जो कि खाना बनाने के साथ साथ सफाई का ध्यान रखते हैं और ये यॉट्ट शेख हमदान 5-10 लोगों की पार्टी के लिए ही यूस करते हैं इसके अलावा इनके पास 400 मिलियन डॉलर्स यानि की जिसे दुबई यॉट के नम से जाना जाता है इस यॉट में 48 मेमान एशो अराम की जिन्दगी गुजार सकते हैं इसके अलावा इसमें 90 नौकरों के कमरे भी हैं जो पानी में तैरते इस 4000 करोड के महल की खिदमत करते हैं इसके अलावा इनके पास ऐसी ही दो लगजरी यॉ जो कि इन्होंने नीता अमबानी को बड़े पर ही गिफ्ट कर दिया था इसके अलावा मुकेश अमबानी के पास बॉइंग बिजनेस जेट भी है जिसकी किमत 535 करोड रुपए है और साथी में उनके पास फैलकल 900X जेट भी है दुबई प्रिंस की बात करें तो उनके पास Airbus A380 प्राइवेट जेट है जो कि 500 मिलियन डॉलर मतलब करीब 3650 करोड रुपए के बराबर है ये प्राइवेट जेट दुनिया के सबसे महेंगे प्राइवेट जेट में से एक है इस प्राइवेट जेट को दिफलाइंग पलेस कहा जाता है क्योंकि सच में ये एक उड़ इस मिलियन डॉलर्स की बोईंग 747 लेक्जरी प्राइवेट जेट भी है वैसे दुबई में तो शेकों को बास बहुत पसंद होते हैं इसलिए वो जहां भी जाते हैं वो बास को अपने साथ लेकर जाते हैं फिर चाहे उन्हें बास के लिए अलग से ही टिकट क्यों ना मुकेश अमबानी की बेटी की शादी की बद करें तो कहा जाता है कि मुकेश अमबानी की बेटी की शादी इस दुनिया की सबसे महंगी शादी मानी जाती है इस शादी में ही जो उनकी बेटी ने ड्रेस पहनी थी वही लगबग 90 करोड रुपे की थी उस वेडिंग के अपने मेहमानों को जोदपूर में पहुचाने के लिए उन्होंने उस बड़े पाटी पर ही 32 चार्टर प्लेंस बुक करवाई थे। इनकी शादी में करोडों रूपए तो सिरफ फूलों की सर्जावट पर ही खर्च कर दिये जाते हैं। इस शादी में जो मेहमान आते हैं उन्हें महेंगी महेंगी गारियां तो सिरफ गिफ्ट के तौर पर ही दी जाती है। बॉलिव्ट के सितारों पर पानी की तरभाते हैं।賀 जहां हम उन्से मिलने को तरसते हैं वहीं अमपानिश को मिलने के लिए वो बॉलिवट के सुपरस्टार्स खुद वे खुद उनके घरपर आते हैं। अब अगर बात करें दुबई के शेखों की, तो उन्हें अगर दुनिया के बड़े-बड़े सितारों से मिलना होता है, तो वो कहीं नहीं जाते, बल्कि बड़े-बड़े सुपरस्टार्स चोटियां मनाने खुद बे-खुद उनके घर पर जाते हैं, दरसल वो सुपरस्टा दोस्तों आप ये तो जानते ही होंगे कि अमबानी इसके पास दुनिया की सबसे महंगी से महंगी चीजें हैं। जैसे कि आप नीता अमबानी का मुबाईल की ले लो जो कि कहा जाता है कि सारे 300 करोर रुपे का है। इसके साथ-साथ नीता अमबानी के कपड़े और से लेकर मोबाइल तक उनके पास हर चीज सोने की ही है शेखों की कुलेक्शन में रोइल्स रोइस फेंटम मर्सीडीज लेंबोरगिनी जैसी बहुत सारी सोने की पर्थ की कारे भी है इन्होंने तो अपने एरिया में ऐसे एटियम भी लगा रखे हैं जिसमें से सोने की बिस्क कोमेंट करके जुरूर बताईएगा और वीडियो कर पसंद आए तो इसे लाइक और शेट जुरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले